नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबका गाइज आज के सेशन में Competition Community पर स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे cg tet के जो है सो प्रीवियस ईयर का मैथ्स का सॉल्यूशन का पार्ट थर्ड बात करेंगे। इससे पहले आपको दो सेट ऑलरेडी मैं दे चुका हूं। तो सबसे पहले गाइज जो भी जो भी एस्पायरेंट इस बार पेपर दे रहे हैं, अच्छी बात है, पूरी वीडियो को देख करके अपने दोस्तों तो जरूर शेयर करिएगा। वैसे दोस्त जिनको पता ही नहीं कि Competition Community उसके लिए कुछ अलग करने जा रही है, ठीक है, अगर आपकी मैं हेल्प कर रहा हूँ तो आप किसी और की हेल्प करिए ताकि एक सभी को हेल्प हो जाए। क्लियर है, एक पैटर्न का पता चल पाए किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग किस तरीके से अप्रोच करके आसान बना सकते हैं। हो सकता है आपको बुक्स में सॉल्यूशन मिल जाए, लेकिन ये सॉल्यूशन जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ थोड़ा डिफरेंट होगा, आप ये फील भी कर रहे होंगे आप लोग, ठीक है। तो जितना हो सकता है मैक्सिमम अपने दोस्तों तक गाइज शेयर करिएगा। सेशन बहुत ही उम्दा होने वाला है, फिर से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और बहुत जल्द आप लोग का जो टीचर्स की जो वैकेंसी आएगी उसके लिए भी हम लोग कोर्स आप लोग के लिए बहुत जल्द लॉन्च करूँगा, टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। तो वीडियो देखने के बाद जरूर कमेंट करके बता देना सेशन कैसा रहा, और लाइक तो करने भूलिएगा मत, ठीक है। ज़्यादा वक्त ना लेते हुए फटाफट से गाइस क्या करते हैं हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं, और आप अपने दोस्तों तक सबको शेयर कर दीजिए, ठीक। चलिए बिल्कुल बेसिक से शुरू कर रहे हैं। हर एक आज के सेशन में कुछ थ्योरेटिकल पार्ट भी सवाल कवर अप करूंगा, कुछ आपके न्यूमेरिकल पार्ट के भी होंगे, तो कोई दिक्कत नहीं, दोनों को मिला करके पढ़ा देंगे, तकलीफ की उठाने की जरूरत नहीं आपको, ठीक। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे देखते हैं क्या, एक बहुत ही खूबसूरत सवाल बोट एंड ये क्या बोलते हो इसके पाइप एंड सिस्टम से दिख रहा है। तो पाइप एंड सिस्टम का कौन सा उम्मीद करते हैं आपको पता नहीं पता तो आइए मैं सिखा देता हूँ बहुत आसान तरीके से। चलिए बोला देखिएगा कि दो पाइप लगा हुआ, दोनों पाइप का नाम क्या है, ए और बी, ठीक है। एक टैंक को भरने का काम कर रहा है, ठीक है, और दोनों को कितना समय लग रहा है इसके बारे में जानकारी दिया है। हम बोले ठीक है, यहाँ पे जितना बोल रहे हो उतना ही करना। ए पाइप है और बी पाइप है, इसको समय कितना लग रहा है सर, ए पाइप इस टंकी को सर बीस मिनट में भर देगी और दूसरा पाइप इसको कितना देर में भर देगी बोलो, तीस मिनट में, ठीक है। दो पाइप है, दोनों का टाइम दिया हमने, खट से यहाँ पे लिख दिया, समझिएगा। अब क्या करना है, देखिए पाइप एंड सिस्टम का कॉन्सेप्ट याद रखिएगा कि अगर तुम्हें उस टंकी की टोटल कैपेसिटी पता चल जाती है और इस पाइप की भरने का एफिशिएंसी यानी इसकी रफ्तार पता चल जाएगी, मुझे लगता है सवाल खत्म। तो सर कैसे निकालेंगे इसकी टोटल कैपेसिटी है, बोले सुनो, जो टाइम दिया जाएगा इसका एलसीएम ले लीजिएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी और थर्टी का एलसीएम कितना होता है, सिक्सटी। तो याद रखिएगा, यहाँ पे मन में याद रखना कि एलसीएम लेना है किसका किसका, तो ये मन में ट्वेंटी और थर्टी का, ये आपको लिखना नहीं, हर बार आप ओरल कर लीजिएगा। सर साठ हो जाएगा, हम बोले इसी को बोलते हैं हम लोग टोटल कैपेसिटी। क्या बोलते हैं हम लोग इसको, टोटल कैपेसिटी, समझा कि नहीं? हम बोले हाँ सर। तो टोटल कैपेसिटी कितना हो जाएगा, साठ, ठीक है, गुड। आओ अगला सर एफिशिएंसी कैसे निकलेगा। अच्छा एफिशिएंसी कोई बच्चा अगर पहली बार सुन रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ, आपके काम करने की जो रफ्तार होती है ना उसी को एफिशिएंसी बोलते हैं। हाँ बहुत स्टैंडर्ड बात करो तो है ना, इक्कीस में जो काम करने की जो क्षमता होती है उसे क्या बोलते हैं हम लोग, एफिशिएंसी बोलते हैं। तो देखिए फिर निकालेंगे कैसे, उस साठ को क्या करो, इस बीस से भाग दे दो। सर इस, इस ट्वेंटी से अगर डिवाइड करें कितना बार में जाएगा, तीन बार, मतलब इसकी एफिशिएंसी तीन आ गई, और इससे डिवाइड करो कितना बार हो जाएगा बोलो सर, इससे हो जाएगा कितना, दो बार, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसकी एफिशिएंसी, मतलब सीधा सीधा पाइप ए जो है सो एक मिनट में तीन यूनिट पानी भरेगा, तो पाइप बी जो है सो एक मिनट में कितना भरेगा, दो यूनिट। बोला सर दोनों को मिला करके एक साथ अगर भरवा देंगे तो कितना देर में भर देगा, सुनिए तो टाइम पूछा था ए बी का, टाइम बराबर क्या होता है, टोटल कैपेसिटी अपॉन एफिशिएंसी। तो एफिशिएंसी किसका, ए और बी दोनों का, दोनों मिलकर भरेगा। सर बताइए कैपेसिटी कितना है टोटल, 60, और दोनों मिलकर भरेगा मतलब ये 3 भरेगा और ये 2 भरेगा, तो मतलब सीधा क्या करो 5 से भाग दे दो। तो आप देखते रहे सर 12 मिनट में क्या करेगा ये लोग भर देगा, ठीक है। तो 12 है ना मिनट is जो राइट आंसर, ध्यान रखिए इस बात का, ठीक है। 12 मिनट इज जो राइट आंसर, ऑप्शन कहाँ पे देख लीजिए आप। तो बड़ा अच्छा सवाल होता है, इस तरह से बहुत ज़्यादा टफ नहीं हो सकता, लेकिन आप इस पर काम कर सकते हैं। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, देखिए क्या है सवाल, ये खूबसूरत सवाल है, बट इस तो क्वेश्चन को आप कैसे करते हो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट मैं क्या करूंगा इसमें एलिगेशन लगाऊंगा, ठीक है। देखते हैं सवाल क्या है, पढ़ते हैं। बोला कि एग्जाम क्या, एक एग्जाम में क्या हुआ, एवरेज मार्क्स जो है सो स्कोर किया 120 है ना स्टूडेंट के द्वारा, एग्जाम का मतलब समझ रहे हो ना, तो 120 स्टूडेंट के द्वारा जो एवरेज स्कोर रहा कितना रहा, 35 रहा, मतलब सबों का जो एवरेज स्कोर रहा वो 35 रहा है। अब वो आगे लिखा है कि देखिए एवरेज स्कोर जो पास है ना, पास करने के लिए, तो पास करने के लिए जो एवरेज स्कोर जो भी लगा किया है वही लिखा था, average score of pass examinee, जो बच्चा पास कर रहा है उसका एवरेज स्कोर है 39 और जो बच्चा फेल कर रहा है उसका एवरेज स्कोर कितना है 15। तो बोला कि बताइए कितने बच्चे पास हुए, पास होने वाले स्टूडेंट का जो है सो संख्या बताओ। तो यहाँ पर मैं बोलूँगा कि इसको कितना सेकंड लोगे आप, मैं बोलता हूँ कि इस सवालों को करने का हार्डली लगना चाहिए 10 से 12 सेकंड। क्यों बता रहा हूँ, आप लोग एलिगेशन मिक्सचर एक टॉपिक होता है मैथमेटिक्स में पढ़े होंगे। सर ये कब लगाते हैं, कहाँ लगाते हैं, बोलो सुनो। जब भी दो चीज़ को मिलाने की सेंस देगा तो याद रखिए वहाँ पे एलिगेशन और मिक्सचर को लगाओ। सर एलिगेशन मिक्सचर क्यों लगाते हैं, अदर मेथड से क्यों नहीं बनाते हैं? हम बोले अदर मेथड लगाओगे तब भी आंसर आएगा कि एलिगेशन में अगर लगाओगे तो उससे 5 गुना कम समय में सवाल को बना लोगे आप, इसलिए एलिगेशन मिक्सचर को लगाते हैं, ठीक है। आइए यहाँ पर क्या मिलाने की बात कर रहा है, हम बोले पास और फेल वाले स्टूडेंट को मिला करके बात करें तो टोटल की बराबर हो जाएगा, वही तो दिया है। हम बोले ठीक है, आप यहाँ पे रख रहा हूँ, यहाँ पे पास, यहाँ पे रख रहा हूँ फेल। पास वाले का एवरेज कितना था बोले 39, फेल वाले का एवरेज कितना 15, और दोनों को मिला करके जो लिखा जाता है उसको बीच में लिखा जाता है। तो सर दोनों का मिला करके एवरेज कितना दिया बोलो 35, तो इसको यहाँ पे लिखा जाता है। इतना कर लेना। अब दो इन दोनों का डिफरेंस को इसके नीचे लिख दो। सर 39 और 35 का डिफरेंस कितना होगा 4। सर इनका डिफरेंस को क्या लिखा जाता है यहाँ पे बोलो 20 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से इसका रेशियो निकाल लिया जाए कितना बोलो फाइव इस टू कितना हो जाएगा, ये 1 होगा। तो उम्मीद करते हैं ये बात आप लोग क्लियर होगा, ठीक है। अब इसका सीधा सा मतलब ये है कि ये पास वाले स्टूडेंट की संख्या 5 होगा तो फेल वाले कितना होगा 1 होगा। तो सर टोटल इसका मतलब कितने बच्चे थे बताओगे कोई आप लोग? सर टोटल बच्चे होंगे इसका मतलब कितना 6, और सवाल बोला नहीं सर 6 तो नहीं है 120 है, हम बोले हमको 6 दिख रहा है, तो मतलब मेरा 6 का मान आप बोल सकते हैं 120, और यहाँ से आप बोलिएगा सर 1 का मान कितना होगा, सर 1 का मान हो जाएगा कितना 20, और आपको पता 5 का मान, पास वाला पूछा था 5 रेशियो मान निकाल दो ना, तो सर 5 गुना 20 कितना होगा सर ये 100 हो जाएगा, देख लो। तो कहाँ पर है देखिएगा ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर, ठीक है। ये सबसे आसान तरीका था मेरे हिसाब से, यही तरीका लगाना चाहिए, बेसिक भी तरीका है लेकिन इतना टाइम क्यों लगाओगे आप, ठीक है। चलिए जल्दी से फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं अब आगे बात करता हूँ, ठीक है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, देखिए फटाफट से करना क्या है मुझे जल्दी से।
ये भी एक बड़ा आसान सवाल है, किस तरीके इस तरह सवालों को डील करोगे, प्रॉफिट एंड लॉस का बहुत ही उम्दा सवाल है, हम लोग इसको अलग वे में बनाएंगे, टेंशन ना लो आप, आ जाओ। सवाल क्या बोल रहा है, बोला सर यहाँ पे राम ने दो साइकिल को बेचा ईच फॉर रुपीज नाइन नाइन्टी। ये ईच वाला जो वर्ड है ना, इसको प्रत्येक जो लिखा है ना, इस वर्ड को थोड़ा हाईलाइट कर लो। सर ईच का मतलब क्या समझे, हम बोले नौ सौ नब्बे नौ सौ नब्बे दोनों को नौ सौ नब्बे नब्बे करके बेचा है, मतलब सर यहाँ पे बताओगे, हम बोले हाँ बता देते हैं, बताओ कि सर यहाँ पे सेलिंग प्राइस सेम है क्या, हम बोले हाँ, वो भी नौ सौ नब्बे में बेच रहा है, ये भी नौ सौ नब्बे में बेच रहा है, दोनों आर्टिकल को मतलब तो सर सेलिंग प्राइस बराबर है। और इस लाइन से हमको एक ही बात यहाँ सीखना चाहिए कि एक बात समझ में आ गया सर, सेलिंग प्राइस हम लोग का यहाँ पे क्या होगा, सेम होगा। हम बोले हाँ बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं, इतना बात आपका मन में रखिएगा, सेलिंग प्राइस सवाल में क्या दिया है, सेम दिया है, यानी एस पी क्या सेम है। आगे बोला है लेकिन एक बाईसाइकिल पर उसको दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है और दूसरे पर दस परसेंट की इसको लॉस हो गया, समझे मेरी बात? हम बोले हाँ, दस परसेंट प्रॉफिट, दस परसेंट क्या हो गया उसको लॉस हो गया है। तो सर अब ये सवाल बोल रहा है कि बताइएगा कि दोनों की परचेजिंग प्राइस क्या रहा है। हम बोले बहुत सिंपल तरीके से बता दूं कि आओ, हमने बोला पहले आप इस पर कमेंट करिएगा कि दस परसेंट का मतलब क्या होता है सर, दस परसेंट का मतलब होता है एक बटे कितना दस, ये बात सबको समझ में आ गया। और नीचे वाला हमेशा क्या होती है, सीपी होती है, समझे कि नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ कि भाई दस का खरीदार एक यहाँ पे प्रॉफिट है तो मतलब ऊपर वाला प्रॉफिट होगा। तो दस रुपया में खरीदे और एक रुपया का प्रॉफिट हुआ, मतलब बेचे कितना होंगे सर, इलेवन में बेच दिए होंगे, ग्यारह में। अगर यहाँ पे लॉस होगा तो ऊपर वाला एक कम कर देना, ऊपर वाला लॉस हो जाएगा, समझे कि नहीं। आओ यहाँ पर हम बोले बस ध्यान से सुनना इसकी बात को क्या बोलना चाह रहा है। हम बोले क्या बोलना चाह रहा है, दिखा रहा है। पहले वस्तु पर हम यही कमेंट करेंगे कि इसको दस रुपये में खरीदा गया और ग्यारह में बेचा गया, ठीक है, क्योंकि दस पर एक का प्रॉफिट हो जाना। सर दूसरा बोला कि दस परसेंट का लॉस, तो यहाँ पर ये प्रॉफिट है इसको लॉस बोल देना कि सर दस रुपये में खरीदे एक रुपये का लॉस हो गया, बेचे कितना नौ में, तो सर दस रुपये में खरीद करके कितना बेचा गया बोलो नौ में बेचा गया, बात समझा क्या नहीं? हम बोले हाँ। अच्छा एक चीज़ बताओ सर, हमारे हिसाब से तो ये दोनों को अलग अलग बेचा गया है, बट सवाल बोला कि नहीं सर वो तो सेम प्राइस में बेचा गया। हम बोले अच्छा तो सेलिंग प्राइस हम भी सेम कर दो। सवाल बोला कि हम सेम में बेचे तो हम भी सेम कर देते, उसमें कौन सी बड़ी बात है। चलो आ जाओ, कुछ नहीं करना इसको, है ना, देखो बराबर कर लो सर, इलेवन और नाइन को बराबर करने के लिए इसका एलसीएम होता है नाइन्टी नाइन, तो इसको नाइन से मल्टीप्लाई कर देना और इससे किसको करोगे, इसको इलेवन से मल्टीप्लाई करो। और यहाँ पे एक बात बताओ कि क्या sir C P S P के बारे में नया डेटा आ गया, बोले क्या आया बताओ सर, नाइन से कर दें, हम बोले कितना बार में जाएगा सर, नब्बे बार में जाएगा और ये हो जाएगा कितना नाइन्टी नाइन। आओ यहाँ पे देखो सर इलेवन से इसको क्या करो मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ से कितना होगा एक सौ दस हो जाएगा और यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे देखो यहाँ पे नाइन्टी नाइन, ठीक है। हम बोले वेरी गुड। हम बोले अच्छा हमारे हिसाब से तुम कितना कितना बेचा है सर, हम नाइन्टी नाइन में बेचे थे। और सवाल बोला नहीं सर हम नाइन्टी नाइन में नहीं बेचे थे। हम बोले कितना बेचे हो सर, हम नौ सौ नब्बे में बेचे थे। हम बोले अच्छा मेरा नाइन्टी नाइन का मान तुम कितना बता रहे हो नौ सौ नब्बे, अगर कटाओगे तो यहाँ से एक रेशियो का मान कितना आएगा दस, बस रखे रहना तुम एक रेशियो मान, ठीक है। आ जाओ। सवाल बोला सर दोनों का क्या बोला कंबाइंड बोला था। हम बोला दोनों का कंबाइंड सीपी बताओ। हम बोले कंबाइंड सीपी का मतलब पहला वाला वस्तु तुम नब्बे में खरीदा था और दूसरा एक सौ दस में, मतलब टोटल तुम कितना में खरीदा बोलो दो सौ में, तो एक का मान दस है तो दो सौ का मान कितना होगा तुम्हें बताओ ना सर, एक जीरो चिपका दीजिए, ठीक है, तो कितना हो जाएगा दो हज़ार। देख लो दोनों को तुम कितना में खरीदे थे दो हज़ार में, कितना आसानी से आ गया आंसर। और फार्मूले लगाने का कोई मतलब नहीं, सवाल हार्डली तीस से पैंतीस सेकंड में तुम सॉल्व कर लोगे। याद रखिएगा सेलिंग प्राइस को इक्वल करनी है, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए।
अगला सवाल एक और उम्दा सवाल होगा आपके स्क्रीन पे, ये रहा देखिएगा। अच्छा, ये थ्योरेटिकल पार्ट से एक सवाल पूछा गया था, अगर आप लोग थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ेंगे, क्योंकि cg tet में थ्योरेटिकली भी पढ़ना पड़ता चीज़ें, ठीक है। आओ यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि जो एजुकेशन कमीशन जो उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ में जो बनी थी, ठीक है, ये इसके हिसाब से क्या लिखा है, टीचिंग मैथमेटिक्स में का जो टेक्निक है टीचिंग में वो क्या होना चाहिए, वही बोला है सीधा सीधा कि शिक्षा आयोग है ना उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ के अनुसार गणित शिक्षण शिक्षण में ज़्यादा जोर क्या समझाने पे होना चाहिए। तो याद रखिए बेसिक कॉन्सेप्ट पे इन्होंने बोला था, तो यहाँ पे है कि नहीं बेसिक कॉन्सेप्ट, वहाँ ऑप्शन नंबर ए है ना, तो मूलभूत जो सिद्धांत होते हैं उसको समझाने पे जोर दिया गया था, ठीक है। बाकी ये सब कुछ नहीं है, बाकी आपको ऑप्शन नंबर कौन है, ए जो राइट आंसर, ठीक है। ये आप पढ़ेंगे जब आप लोग का जो अभी फ्रेश बैच भी आप लोग के लिए मैं बहुत जल्द हम लोग लॉन्च करने वाले हैं, घबराओ मत, ठीक है। तो वहाँ पे सब कुछ पढ़ाएंगे बेसिक से चीज़ें, ठीक है। अभी एग्जाम काफ़ी कम समय था, तो मुझे लगा Previous Year के सारे क्वेश्चन को डिस्कस कर देना ही आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा, ठीक है, रादर देन कंप्लीट कोर्स तो कर नहीं सकता, अचानक डेट इतना जल्दी दे दिया तो, ठीक। चलो अगला सवाल देखते हैं, अगला स्क्रीन क्या है। अगला सवाल मेरे दोस्त ये रहा, देखिए सारे बच्चे को जरूर शेयर कर दीजिएगा। अच्छा, इस तरह सवालों को आप कैसे करते हो मैं बताऊंगा। ये परसेंटेज का एक सवाल है, बहुत उम्दा सवाल है और इसको हम बहुत सिंपल भाषा में बना देंगे। बोला कि देखिएगा, बोला एक कोई राइट सर्कुलर सिलेंडर है, हम बोले हाँ, उसको हीट किया जाएगा और हीट करने से क्या होगा, गर्म करने से क्या होगा, इसका रेडियस और इसका जो हाइट है ना वो एक परसेंट से बढ़ गया। हम बोले बहुत बढ़िया। तो बोला कि बताइए इस तरह से वॉल्यूम में कितने परसेंट की इंक्रीमेंट होगी। अच्छा, तो इसकी रेडियस और ये एक परसेंट से बढ़ गया, हाइट और रेडियस, हम बोले ठीक है। तो इसको मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छे से करने का तरीका है कि इसको आप या तो सौ मान लो या तो आप क्या मान सकते हो, इसको आप सौ सौ मान सकते हो। तो हम अपने मन से मान लेते हैं रेडियस को भी हंड्रेड मान लेंगे, हंड्रेड पे काम करना ज़्यादा आसान हो जाता है रादर देन, ठीक है। तो मान लो ये हंड्रेड हो जाएगा, अगर हाइट को भी हंड्रेड अपने मन से मान लेना, देखें क्या होता है। बोले पहला एरिया बताओ, ओरिजिनल एरिया बताओ, ठीक है, ओरिजिनल एरिया बताओ। हम बोले सर क्या होता है सिलेंडर का पाई आर स्क्वायर, हम बोले पाई आर स्क्वायर एच होता है, हम बोले ठीक है पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पे मुझे बताना, कुछ मत करना, सब कट जाएगा, घबराओ मत आप लोग। सर ये हंड्रेड हो जाएगा, हम बोले हाँ, और ये क्या हो जाएगा हाइट, हाँ, तो यहाँ से क्या हो जाएगा बताऊँ क्या सर, छः पावर चिपका दो चुपचाप तुम लोग, ठीक है। कितना चिपका देना छः, क्योंकि दस सौ का स्क्वायर चार यहाँ पे आ गया, दो और आ गया, तो एक और चिपका दो और ये पाई रहने देना, कुछ मत करना, अपने आप कैंसिल हो जाएगा। सर ये नया एरिया क्या होगा ए टू, हम बोले अब तुम बताओ कि किसी का अगर एक परसेंट बढ़ाओगे और पहले से सौ था तो कितना होगा, एक सौ एक होगा बढ़ करके, इसलिए मैं बोला हूँ कि ये थोड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए। अच्छा यहाँ पे देखो पाई, अब यहाँ पे एक सौ एक का क्या करना है, स्क्वायर और इंटू एक सौ एक कर देना, ठीक है। अब यहाँ से डायरेक्ट कर रहा हूँ फार्मूला में, ठीक है। अब क्या होगा देखो यहाँ पे ये होने वाला है कि इसको डायरेक्ट यहाँ तक लिख दे रहा हूँ कि इसको जब तुम सॉल्व करोगे एक सौ एक का स्क्वायर क्या होगा, तो स्क्वायर करके अगर इसको सॉल्व करोगे तो क्या जो डेटा आने वाला है one zero three zero three zero one और ये पाई होगा। तो सीधा सीधा बोल रहा हूँ कितना परसेंट बढ़ा, अभी अब देख लो यहाँ से कितना बढ़ा है, तो यहाँ पे इंक्रीमेंट बताता हूँ, देखो परसेंटेज इंक्रीमेंट बताऊँ, बोले कितना three zero three zero one बढ़ा है, किस पे बढ़ा है, तो आप बोल सकते हैं सर यहाँ से जो इस पर माइनस करोगे तब की बात कर रहा हूँ, माइनस अगर करोगे तो ये आपको सब दिखने मिलेगा।
छः आ जाएगा ना, हाँ छः आ जाए, और ये इंटू क्या कर दोगे, हंड्रेड कर दोगे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे कट जाएगा डबल जीरो, और इसको चिपकाओगे तो हो जाएगा three point zero three percent. कहाँ पर एक बार आप देख लीजिएगा, इतना परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ, three point zero three, option number D है। तो ये बस कैलकुलेशन थोड़ा सा बड़ा कर दिया था, बाकी कोई चीज़ें आसान है, बहुत ज़्यादा टफ लेने की जरूरत नहीं है। हाँ वन परसेंट बढ़ाओगे तो क्या कहने पॉइंट में आएगा, इसलिए हमने अपने मन से सौ मान लिया, तुम्हारा मन अपने मन से दस मान सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। बट अगर आर लेके चलोगे तो वो पॉइंट में तुम्हें फंसा लेगा और तुम काफ़ी जो है ना प्रॉब्लम फंस जाओगे, बाकी आंसर तभी आएगा। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए मेरे दोस्त। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे क्या होगा फटाफट से बात करते हैं। देखिए एक और सवाल आपको यहाँ पे दिख रहा है। अब ये सवाल थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है, अगर जो बच्चा कॉन्सेप्ट नहीं समझेगा तो सवाल को आप मिस्टेक कर सकते हो, ठीक है। आओ पढ़ते हैं। बोला कि एक से ना यहाँ पे एक सेंटीमीटर त्रिज्या के एक बेलन यानी क्या है सिलेंडर में एक मिनट में समान आकार के पांच घना है ना घनाकार बर्फ रखे जा सकते हैं। बहुत बढ़िया। तब यहाँ पे बोला कि तब एक मिलीमीटर जो है ना देखो एम एम का एक एम एम त्रिज्या के जो है सो एक बेलन में साठ सेकेंड में उसी माप के कितने घनाकार बर्फ रखे जा सकते हैं। हम बोले कि बताओ यहाँ पे इस तुम हाइट के बारे में तो बोला है, ठीक है, अलग अलग हाइट होगा, सिलेंडर सेम तो बोला नहीं उन्होंने, ठीक है, घनाकार जो सेम होगा तो हाइट यहाँ पे दो आ गया। अब जो है सो कितने होंगे, एन होंगे, तो एन एच ए, अब भाई देखो टोटल वेरिएबल की संख्या तीन से ज़्यादा हो गया है, करीबन तीन हो गया है, और यहाँ पे इक्वेशन दो ही बनेगा, तो निकालना तो मुझे संभव नहीं लग रहा है, देख लो बता रहा हूँ। आप मुझे बताइएगा कि सर एक सेंटीमीटर की त्रिज्या इसका बेलन का क्या होगा, आयतन देख लो क्या होगा सर, इसका आयतन क्या होगा, हम बोले बोले क्या होगा पाई आर स्क्वायर एच, हम बोले ठीक है पाई और आर स्क्वायर के जगह पे क्या रख लो वन रख लो, वन सेंटीमीटर, और ये हो जाएगा कितना एच, और ये किसके बराबर होगा, क्योंकि जब रखा जा सकता है मतलब इसका वॉल्यूम उसका वॉल्यूम बराबर है कि नहीं बताओ। तो सर यहाँ पे घन आपका जो है ना ये घन है, सॉरी घन का जो साइड कितना होगा ए, और इसका वॉल्यूम क्या होता है ए क्यूब होता है, तो ऐसे से पाँच हो जाएगा तो फाइव ए क्यूब होगा, हम बोले ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा पाई एच और ये बराबर फाइव ए स्क्वायर, यहाँ पे पहला इक्वेशन बन गया देखिएगा। अब अगर दूसरा वॉल्यूम दूसरा सिलेंडर लेंगे तो उसका हाइट तो बदल जाएगा, क्योंकि वो सेम है, उसका कुछ नहीं बोला सिलेंडर के बारे में। तो पाई आर यहाँ पे आर मत रखो, यहाँ पे क्या रखो सुनो, आप मुझे बताओ एक सेंटीमीटर को अगर आप समझो एम एम में बदलोगे, एम एम को सेंटीमीटर बदलो तो क्या होगा सर, एक सेंटीमीटर मतलब क्या होता है टेन एम एम होता है, तो क्या होगा अगर एम एम को बदलोगे दस से भाग देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा, तो डायरेक्ट तुमको यहाँ पे रख के दिखा दे रहा हूँ, बहुत ज़्यादा वक्त आपको देने की जरूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगा, ठीक है, सीधे सीधे रख रहा हूँ। हम बोले यहाँ पे देखो जीरो पॉइंट वन का होल स्क्वायर, इसका हाइट को एच ले सकते हो तुम लोग, और ये तो सेम रहेगा क्योंकि बोला है कि समान, यहाँ पे लिखा है देखो कहाँ लिखा है समान आकार के, देखो समान आकार के जो है ना यहाँ पे लिखा होगा, तब एक बेलन के उसी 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 माप के देखो घन के, तो पाई फाइव ए स्क्वायर फाइव नहीं होगा ए स्क्वायर होगा, क्योंकि अभी आप बोला कितने ऐसे होंगे, कितने से होंगे तो तुम बता देते कितने ऐसे होंगे, देख लो यहाँ पे सब मान लो या एन ऐसे होंगे तो एन ए ए क्यूब हो जाएगा, तो जब डिवाइड करोगे देखो इक्वेशन वन को तो टोटल कितना वेरिएबल हो गया, एन हो गया, ए ए हो गया, ए एच हो गया, कैपिटल एच हो गया, तीन वेरिएबल हो गया, इक्वेशन दो ही है। तो कभी भी याद रखिए अगर तीन वेरिएबल आपके सामने में अगर दिख रहा है तो इक्वेशन भी तीन होना चाहिए तभी सॉल्व कर पाओगे, नहीं तो दो इक्वेशन से सॉल्व नहीं होगी। इसलिए अगर मेरे हिसाब से इसका आंसर क्या होना चाहिए, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, याद रखिए ऑप्शन नंबर डी जो राइट आंसर। वही जितनी वेरिएबल्स उतने तो है ही नहीं, तो क्या मतलब है। जल्दी से फटाफट से गाइस क्या करें, मानते हैं कि यहाँ पर ए और ए क्यूब कट जाएगा, ए क्यूब, लेकिन फिर भी एन एच और कैपिटल एच तो बच गया ना भैया। आओ तो आंसर मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए। चलो जल्दी से फटाफट से गए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहेगा। देखिए बात करते हैं, एक सिंप्लीफिकेशन का बड़ा अच्छा सवाल पूछा, लेकिन इस सवाल में मैं ये बताऊंगा कैलकुलेशन किस तरह से आप लोग इसको डिफिकल्ट बना लेते हो और इसको आसान कैसे कर सकते हैं, इस पर थोड़ी सी मेरी चर्चा होगी, ठीक है। आ जाओ, मैं इधर से सॉल्व करना शुरू करूंगा, ठीक है। अगर मैं इसको सॉल्व करूँ, थोड़ा सा फिर से लिख लूँगा मैं, तो यही सॉल्व करना है इसको। कैसे हम लोग यहाँ पे समय बचा सकते थे, इस पर थोड़ा सा जोर देना चाहेंगे। यहाँ पे डायरेक्ट लिख दूँ क्या, ये दो दूनी चार प्लस से कितना हो जाएगा पाँच, इसको डायरेक्ट लिख रहा हूँ समझ जाना, ठीक है। यहाँ पे दो दूनी चार प्लस से कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा फाइव बाई कितना होगा टू, और ये जो हमारा है माइनस के साथ रहने दो सर। ये पॉइंट फाइव को क्या लिखोगे आप लोग, पॉइंट फाइव का मतलब वन बाई टू होता है, ये बात विशेष तौर पे ध्यान रखिएगा, ठीक है सर। यहाँ पे हम लिख देते हैं वन बाई कितना होगा टू, और ये प्लस का, हाँ यहाँ पर आपको समझना होगा कि ये वेनकुलम जो है बार ब्रैकेट का इस्तेमाल हुआ है, तो यहाँ पर आपको गलत ना कर दें, नहीं तो यहीं पर आप मिस्टेक कर सकते थे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है आपका, ठीक है। आ जाइए, अब देखो कहाँ से शुरू करते हैं हम लोग, हम बोले शुरू यहीं से करो। कभी ब्रैकेट के भी अंदर अगर वेनकुलम लगा हुआ है, मतलब उसको बार ब्रैकेट बोलते हैं, सबसे पहले हम ब्रैकेट से पहले बार ब्रैकेट का काम करना शुरू करते हैं, ये बात आपको पहले से पता है। हम बोले ठीक है आ जाओ, तो सॉल्व करने का तरीका हम बोले इसी सॉल्व कर लो पहले, मुझे पता, इधर कुछ मत इधर करो, माइनस है तभी कुछ नहीं करना सर, इसको इधर मल्टीप्लाई इधर मल्टीप्लाई कर लो, ओरल करो, तो नाइन में से एट जाएगा कितना होगा वन, तो यहाँ पे क्या होगा वन, और ये दोनों प्रोडक्ट मतलब वन अपन क्या होगा सेवेंटी टू। तो यहाँ से अगर हम सॉल्व करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे ये वन बाई टू और इसको हो जाएगा तो वन बाई कितना होगा सेवेंटी टू। अब कोई बच्चा इस पोर्शन को सॉल्व अलग से करेगा, एलसीएम लेते लेते तुम थक जाते हो, हमारे तो इसकी जरूरत ही नहीं है कभी, एलसीएम लेते क्यों आप सर, कैसे बच सकते हैं? हम बोले यहाँ बहत्तर यहाँ बहत्तर बना दो सर, कैसे? तो सर सेवेंटी टू बनाने के लिए ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और आपको दिखा देता हूँ। देखो सर इसको बहत्तर बनाने के लिए ऊपर से क्या करना होगा, थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करना होगा, कर दो। तो देखो अब क्या बन गया सवाल, thirty six into one plus one कितना होगा, थर्टी सेवन बन जाएगा। देखो कितना आसान हो जाएगा। और यहाँ पे जो फाइव बाई टू है इसको आप रहने दो, ठीक है, यहाँ पे देख लेते हैं एक बार, बस एक स्टेप दो स्टेप में और सवाल बनाते हैं हम लोग, ठीक है, आ जाओ। और ये फाइव तो है ही, ठीक है, आ जाओ इधर। अब यहाँ पे टोटल जोड़ लो सर, इस पूरे पर्सन को क्या हो जाएगा, हम बोले पूरे पर्सन को देखोगे तो थर्टी सेवन बाई कितना हो गया सेवेंटी टू, तो एक पर्सन यहाँ पे और एक लिख रहा हूँ स्टेप यहाँ पे, ठीक है, आ जाओ। ये थ्री बाई कितना होगा फोर, और ये प्लस यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये फाइव बाई कितना है टू है, और माइनस ये कितना हो जाएगा आपका थर्टी सेवन बाई कितना सेवेंटी टू। फिर से बात अब एक बार समझ लीजिए क्या कि यार एक चीज बताइए, यहाँ पे सेवेंटी टू बनाओ ना, क्यों सॉल्व कर रहे हो पूरा एलसीएम? हम बोले ठीक है बनाते हैं सर। यहाँ पे सेवेंटी टू बनाने के लिए क्या करना होगा, हम बोले थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करना होगा, तो यहाँ हो जाएगा छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी समझो, और माइनस क्या करेंगे थर्टी सिक्स को घटा देंगे तो क्या होगा वन फोर्टी थ्री होने वाला। हम बोले घटा दो, तो देखो यहाँ पे एक सौ अस्सी में अगर थर्टी सेवन जाएगा तो क्या हो जाएगा वन फोर्टी थ्री। तो ये पूरे कंप्लीट पोर्शन को अगर आप सॉल्व करोगे तो इधर मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। यहाँ क्या फाइव माइनस का समझिए ये हमारा हो गया थ्री बाई फोर, और इसके जगह पर हम लोग जो रखने वाले हैं इसको रखने वाले वन फोर्टी थ्री अपन कितना होगा सेवेंटी टू। ये आप सॉल्व कर लिए होंगे, ये सब मैं मान के चल रहा हूँ कि वन फोर्टी सेवन अपन कितना होगा सेवेंटी टू। और फिर से वही बात है सर, क्या करें हम बोले सेवेंटी टू बना दो ना यार, तो सेवेंटी टू बनाने में मुझे लगता है किसी को किसी प्रकार का कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए। इसको किससे मल्टीप्लाई करो अठारह से, अठारह चौक क्या होगा बोलो, बहत्तर। और अब देखो यहाँ पे अब फिर से वही बात हो गई सर, इसको सॉल्व करें, हम बोले इसे नीचे मत सॉल्व करो, ऊपर देख लो, ऊपर क्या करना होगा, हम बोले बताओ क्या करें, अठारह चौके अठारह तीन चौवन जोड़ दो, हम बोले जोड़ देते हैं, आप बताओ। तो सर ये फाइनली क्या हो जाएगा, हम बोले क्या होगा, इसको जोड़ा जाए फिफ्टी फोर इसमें जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा वन नाइन्टी सेवन, तो ये वन नाइन्टी सेवन हो जाएगा और ये हो जाएगा सेवेंटी टू। अब कुछ मत करना बाबू, इसको भी क्या करना वन मान करके ये सेवेंटी टू से मल्टीप्लाई कर लो, तो सेवेंटी टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना होगा थ्री सिक्सटी, और थ्री सिक्सटी में अगर जाएंगे तो वन नाइन्टी सेवन, और यहाँ से देखिए सेवेंटी टू क्या हो गया देखो, तो अब देख लो इसमें घटा लो तो ये हो जाएगा वन सिक्सटी थ्री अपॉन कितना होगा सेवेंटी टू। तो ये देख लीजिएगा जहाँ पे ऑप्शन है मार लीजिए फटाफट से। तो ये थोड़ा सा कैलकुलेशन का सवाल था, सिंप्लीफिकेशन का, बस बोर्ड मास का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। अगर आप में से कोई बच्चे बोर्ड मास नहीं समझ पा रहे तो मुझे लगता है यहाँ पे गलत कर दोगे आप। तो कहाँ ऑप्शन कौन सा, बी जो राइट आंसर, जल्दी से टिक करिए मेरे दोस्त, आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए आगे सवाल देखिए क्या है, एक और भाई छोटा सवाल है। सवाल ये बोला कि गणित गणित शिक्षण में है ना ज्ञात से अज्ञात की ओर चलते हैं तो क्या क्या बोलते हैं उसको, तो उसको आगमन विधि बोलते हैं यार, है ना, आगमन विधि बोलते हैं। ये बात आप लोग को अच्छे समझ में आना चाहिए, है ना। जब पढ़ेंगे थ्योरेटिकल तो इसको बहुत डिटेल में पढ़ाएंगे, इसका काफ़ी फैक्ट लिखवाना पड़ता है मुझे, है ना, तो फैक्ट भी लिखवा दूंगा, टेंशन ना लो, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे देखिए क्या है, थ्योरेटिकल पार्ट को जल्दी खत्म कर सकते हैं। बोला सर गणित गेम एवं पजल गणित शिक्षण के उदाहरण हैं, तो किसका है, तो देखो पजल वगैरह तुम खेल विधि से ही सिखा सकता है, बाकी कोई तरीका है नहीं सिखाने का, ठीक है। तो पजल वगैरह जो भी होता है जिसको हम लोग क्या करते हैं खेलकूद की विधि से सिखाना पसंद करते हैं। चलिए तो ये सब सारी चीज़ें आपको सीखते हो, थ्योरेटिकल पार्ट है, मुझे लगता है यहाँ पे ज़्यादा वक्त बिताने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए किसी भी को। आओ अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे क्या होगा फटाफट से देखते हैं। ये रहा अगला सवाल। सर ये सवाल क्या है, हम बोले देखो ये सवाल बहुत आसान है, टाइम स्पीड डिस्टेंस का है। अच्छा कई बार आपको मैं बताता हूँ, ये बात आपको याद भी दूँ, टाइम स्पीड डिस्टेंस जब पढ़ाऊंगा मैं आपको तो एक बात कॉन्सेप्ट होता है, मैं आपको प्रैक्टिकल यहाँ समझा देता हूँ। अगर आप किसी मान लीजिएगा कि अगर आपके डिस्टेंस सेम है तो क्या होती है, टाइम का रेशियो क्या होता है, स्पीड का उल्टा होता है, स्पीड का उल्टा टाइम होती है। हम बोले एग्जाम्पल लोगे, अगर आप अपने घर से कोचिंग जाते हैं, वेरी गुड, जाते हैं कि नहीं जाते हैं, तो मैं, मैं पार्ट वन में इसकी चर्चा किया था। तो आप देखिए जब आपकी स्पीड ज़्यादा होती है तो आप कोचिंग क्या करते हैं, जल्दी पहुंच जाते हैं, समय कम लगता है। अगर आपकी स्पीड कम होती है तो इसका मतलब समय क्या लगेगा मेरे दोस्त, ज़्यादा लगेगा। मतलब याद रखना जब दो जगह के बीच की दूरी समान होती है उस केस में स्पीड का जो है सो जो रेशियो होता है पलट देने से क्या मिलेगा, टाइम का, टाइम को पलट दोगे तो स्पीड मिलेगा। ये बात आपको ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर वही तो बोला ट्रेवलिंग क्या बोला, देखो यहाँ पे फोर बाई कितना फाइव की स्पीड से ट्रेवल कर रहा, मतलब पहले तुम पाँच से करता था अब तुम चार से कर रहा, ठीक है। बोले ठीक है, तो यहाँ पे स्पीड के बारे में कमेंट कर देता हूँ, यहाँ पे स्पीड है और इधर आपको टाइम लिख देता हूँ, समझ में आ गया? हम बोले आ गया सर। अब देखो नीचे वाला हमेशा ओरिजिनल स्पीड होती है, मतलब पाँच तुम्हारा पहले का था, हम बोले ठीक है, तो पहले तुम पाँच की स्पीड चलता था, अब कितना चल रहा है चार से, और इसका उल्टा करने से क्या मिलेगा टाइम, ये क्यों करेंगे तुमको समझ में आ गया होगा, उल्टा कर देंगे कितना होगा चार और ये पाँच, इसका मतलब देखो यहाँ पे ओरिजिनल स्पीड तुम्हारा ये हो गया, ओरिजिनल टाइम तुम्हारा ये हो गया। तो जब तुम पाँच से चलता था तुमको कितना लगता चार घंटा, अब तुम चार से चल रहा कितना लग रहा पाँच। तो देखो अब तुम पहले से तुम्हारा कितना समय ज़्यादा लग रहा है, देख लो तुम ही लोग, सर पहले हमको चार ही घंटा लगता था, अब हमको पाँच घंटा, मतलब एक घंटा तुम लेट जा रहे हो, मतलब आधे ही लग रहा मतलब लेट जा रहे हो, एक घंटा लेट। सवाल ऐसा बोला नहीं है सर, ऐसा नहीं है। हम बोले क्या है, सवाल बोला नहीं सर ये जो लेट पहुंच रहा है ना वो कितना लेट पहुंच रहा है, डेढ़ घंटा। वन इस टू वन बाई का मतलब क्या होगा, वन पॉइंट फाइव लेट। तो सवाल बोला नहीं सर ये एक का मान, सवाल बोला सर ये डेढ़ घंटा लेट पहुंच रहा है, हम बोले वेरी गुड। और सवाल ये बोला था सर ओरिजिनल टाइमिंग क्या होगा, ओरिजिनल टाइम का मतलब अभी चार का मान पूछा था, ठीक है। तो एक का मान अगर क्या होगा वन पॉइंट फाइव, तो चार का मान कितना होगा sir four into one point five अगर मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स आवर्स हो जाएगा। इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ओरिजिनल टाइम आपका छः घंटा आ गया। ऑप्शन कहाँ पे देख लीजिएगा, फटाफट से टिक करते हैं। अगला ऑप्शन है कौन सा, सी। तो ये शॉर्ट ट्रिक है, कहीं बिल्कुल डिटेल मेथड नहीं जाना, मैं सबको मना करूंगा। जब सवाल अगर सिंपल वे में बन रहा है तो क्यों हम एक्स वाई जेड माने, ठीक है। जल्दी से करिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर रहेगा, देखिए फटाफट से क्या रहेगा। देखिए ये रहा आपका अगला सवाल। यहाँ पर फिर से आपको क्या थ्योरेटिकल पार्ट आ चुका है, जिनको बात करते हैं फटाफट से हम लोग। आकलन का जो है सो निकटतम संबंध होता है किससे होता है, तो ये विषय वस्तु से होती है, ठीक है। इसका क्या होता है आंसर, विषय वस्तु से होती है, बात खत्म है, ठीक। अब कैसे होगा थ्योरेटिकल पार्ट जब पढ़ाएंगे तो वहाँ पे डिटेल इसके हम लोग एक्सप्लेनेशन भी देंगे। यहाँ पे संभव नहीं है कि इसको हम बहुत डिटेल एक्सप्लेनेशन करूँ, क्योंकि पाँच आपका ज़्यादा समय नहीं है और मुझे पूरा वीडियो बना के देना है प्रीवियस ईयर का, तो आप समझ रहे होंगे समय का बहुत किल्लत है। आइए आगे अगला बात करते हैं, एक और थ्योरेटिकल पार्ट आ गया है। बोला क्या, देखिए समा-, सामान्यतः गणित सीखना कठिन होता है, क्योंकि क्यों होता भैया, आ, इसकी प्रकृति मूलतः अमूर्त होती है, ठीक है। आगे बच्चे इसे पढ़ना नहीं चाहते, अच्छे शिक्षकों की उपलब्धता का ना होना, शिक्षक विधि क्या होगा, शिक्षण विधियों का दोषपूर्ण होना ना, ये भी नहीं हो सकता है, ये भी नहीं हो सकता है, बच्चे पढ़ना नहीं चाहते, गलत बात। तो ये ऑप्शन कौन सा, ए सही होगा, देखो ठीक है। इसकी प्रकृति मूलतः क्या होता है, अब क्या होगा, ये अपूर्त होता है, ठीक है, ये होता है। तो क्योंकि ये सब कोई रीजन नहीं है, रीजन सीधा कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर, फटाफट से टिक करिए और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहेगा। आइए अब हम लोग बात करते हैं सवालों की, बड़ा उम्दा सवाल है, इस सवाल को कैसे देखते हैं ये देखना पड़ेगा। आइए रेशियो का एक और सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका, मैं उम्मीद करूंगा कि परसेंटेज और रेशियो का मर्ज करके सवाल पूछा था, बात कर लेते हैं। आइए बड़ा सा ये क्या है, एक नाम है क्या सर, इसका नाम है इस्माइल, है ना, इस्माइल और पूजा। तो इस्माइल और ये नाम क्या है, पूजा है, ठीक है, इस्माइल और पूजा। कुछ मनी इसके पास था, किस मनी में था, सेवन इस टू कितना था बोलो, सेवन इस टू कितना था, थ्री था। आइए आगे बात करते हैं। अब देखो इस्माइल के पास कितना पैसा था सर, चार सौ नब्बे रुपया था। हम बोले अरे यार इस्माइल के पास तो चार सौ नब्बे तो है ही नहीं, इसके पास हमको सात रुपया दिख रहा है। हम बोले अच्छा रुक जाओ, इसका मतलब ना ये सात का मान तुमको कितना दे दिया बताओगे सर, चार सौ नब्बे दिया। तो हम बोले सात का स्क्वायर है, मतलब कितना गुना है सर, सत्तर गुना, तो इसको भी गुना कर दो सत्तर से, तो एक रेशियो में सत्तर निकलेगा, इसको करोगे सर कितना हो जाएगा सर, दो सौ दस रुपया हो जाएगा। देखो अब पूजा के पास कितना हो गया, दो सौ दस रुपये, बात हम तुरंत निकाल लिए। क्यों, सात का मान अगर फोर नाइन्टी है तो एक का मान कितना होगा सेवेंटी, और थ्री का मान होगा टू टू टेन। गुड, तो पूजा के पास पता चल गया। हम बोले हाँ सवाल ये नहीं पूछा था तुमसे, रुक जाओ। सवाल सीधा सा बोला है कि यदि पूजा के पास दस है ना, देखो दस पैसे केवल, एक रुको, पूजा के पास पैसे केवल दस रुपये के सिक्कों में, हम बोले अरे बहुत अच्छी बात कर रहा है, इसके पास सिर्फ दस रुपये का सिक्का है। तो हम बोला सर कितने सिक्के के होंगे, हम बोले अरे यार दो सौ दस को दस से भाग दो इक्कीस सिक्का हो जाएगा। देखो ना यार यहाँ पे, तो यहाँ से कॉइन्स कितने होंगे सर, हम बोले तो, तो कोई बता देगा, अगर तेरे पास दो सौ दस रुपया तेरा दस खाली दस रुपया सिक्का दस से भाग देगा तो कितना होगा, इक्कीस कॉइन्स होगा यार। इसमें क्या तुम लोग पूछ रहे हो बताओ, ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी। तो इस लेवल के सवाल पूछे जा रहे हैं, मतलब ज़्यादा मेहनत नहीं करना होगा, थोड़ा पढ़ के पेपर को तुम ईजिली कलेक्ट कर लोगे, ठीक है। आओ जल्दी से करिए। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे मेरे दोस्त ये रहा। आइए एक बात करते हैं सर, इस तरह सवाल है तो हम बोले देखो इस तरह सवाल में ना तो घबरा मत जाइएगा, आपकी ऑब्जर्वेशंस यहाँ पे काम आती है। कई बार आप में करते हैं क्या कि घबरा करके सवाल को गलत कर आ जाता है। हम बोले इसकी कोई जरूरत नहीं भाई, समझो इस बात को। हम बोले सर यहाँ पे देखिएगा, हम बोले लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, हम बोले हाँ वही काम तो भी किया है, वही काम तो किया है। देखो यहाँ पे अब यहाँ पर इसे भाग दे दिया है, तो वही बात यहाँ से भाग लग गया, क्या दिक्कत है? तो सर भाग लगने में क्या होगा? हम बोले सुनो, अरे यार एक चीज़ बताओ, तुम अगर इससे इसको कटाओगे तो ये फोर्टी एट ही आने वाला है, कॉमन सेंस की बात है, और ऑप्शन है फोर्टी एट तुमको हर जगह दिया भी है, लेकिन लोचा है सर वो पॉइंट का, हम बोले पॉइंट का लोचा है, हम बोले बहुत बढ़िया। पर याद रखिए जब पॉइंट का सवाल आएगा ना तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में पॉइंट बराबर होना चाहिए। अगर लेफ्ट हैंड साइड अगर दो डिजिट का पॉइंट है तो राइट हैंड साइड में भी दो डिजिट के बाद पॉइंट होनी चाहिए। अगर ये बात अगर समझ गए तो सीधा कर लो। यहाँ पर देखो, यहाँ पर ना इधर पॉइंट है सर, ना इधर पॉइंट है, हम बोले बहुत बढ़िया। इधर देख लो सर, इधर कितने बाद पॉइंट है सर, इधर पॉइंट है कितना, टू डिजिट के बाद, तो यहाँ पर भी टू के बाद आना चाहिए। हम बताते रहो सवाल, बोले ये एट फाइव पॉइंट नाइन टू है, हम बोले हाँ सर, देखो भाग दे रहे हैं मतलब बात बराबर है, तो सर ये भाग दे रहा सेवनटीन पॉइंट कितना बोलो नाइन से, तो यहाँ पर सर देखो यहाँ पे अगर दे रहा टू के बाद तो यहाँ तो एक ही के बाद है, मतलब जो आंसर आएगा उस पर भी एक के बाद पॉइंट चिपकाना पड़ेगा। तो एक बात आपको यहाँ पे एहसास हो जाएगा कि हाँ सर बात सही बोल रहे हैं। तो जब इसको कैंसिल करोगे तो ये कटेगा कितना फोर फोर्टी एट, लेकिन यहाँ दो के बाद है तो यहाँ पर ही दो भी बनाना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे क्या होगा बोलो फोर पॉइंट एट होगा। मतलब left hand side right hand side में क्या होगा, पॉइंट की संख्या बराबर होना चाहिए। अगर इसको और सिंपल भाषा में समझाएंगे तो समझाते हैं। देखो यहाँ पे एट पॉइंट नाइन टू है, हम बोले हाँ, यहाँ पे कितना है वन सेवनटीन पॉइंट नाइन, और अगर यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे फोर पॉइंट अगर एट हो जाएगा तो यहाँ पे क्या हो, ये तो पहले सवाल दिया था, इसमें करना क्या, इतना इतना गुने इतना होता है, सवाल तो बता ही दिया था, तो हमको सिर्फ पॉइंट ढूंढना यार। तो सर यहाँ पर एक के बाद पॉइंट है तो एक के और के बाद पॉइंट होगा तब ना जाकर के यहाँ पे दो के बाद पॉइंट चिपक जाएगा, तो तो ओवरऑल ही मार देते हैं आप लोग, सॉल्व तो करना है, भाग देना नहीं है, भाग यहाँ पे देख के बता दिया है कि इससे ये कटेगा तो ये अड़तालीस ही आएगा, बात खत्म है। तो सीधा सीधा वन पॉइंट के बाद क्या करो, डिजिट के बाद पॉइंट चिपका दो, क्योंकि बात बराबर है। सर यहाँ भी एक और एक दो हो जाएगा, यहाँ भी दो हो जाएगा, मामला खत्म करिए। ऑप्शन कहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर। तो ऐसे सवालों का आजकल क्या होता है, ऑब्जर्व करके सवाल करते हैं, ना कि इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। ठीक है, अगले सवाल को रुख करते हैं, बहुत एक उम्दा सेशन है, आइए बात करते हैं। आज हम लोग थियोरेटिकल पार्ट की कॉम्बिनेशंस को थोड़ा शामिल किए हैं ताकि आपको लगना चाहिए कि हाँ ये सभी एक आपके महत्वपूर्ण हिस्से हैं और पूछा जाता है। और हालांकि ये बात तो इसको अगर तुम नहीं पढ़ोगे ना तो अपना आसपास की चीज़ों को अगर तुम ऑब्जर्व कर लोगे, हाँ कुछ कुछ जो ऐसा कुछ ऐसे गणितज्ञ हैं जिसके बारे में पढ़ना पड़ेगा, बाकी बहुत सारी चीज़ें कॉमन सेंस से आप बता सकते हो। यहाँ पर क्या एक बार बता दें, यहाँ पे देखो ये सब कॉमन सेंस का सवाल है। बोला निम्नलिखित में से कौन सी गणित शिक्षक की विशेष विशेष योग्यता है, तो कौन कौन योग्यता बता दो। सर गणित उपकरणों का प्रयोग करने की, हम बोले बिल्कुल आना चाहिए भैया, अगर आप मैथमेटिक्स पढ़ा रहे हैं, अगर आपको कुछ प्रैक्टिकल मैथमेटिक्स में करने बोल दे तो आपको आना चाहिए, तो ये गुण तो बिल्कुल सही लग रहा है हमको। ठीक है, आ जाओ आगे। बोला क्या, गणित कक्षा संचालन की योग्यता बिल्कुल है, अगर तुम क्लासें नहीं संचालन कर पा रहे तो कहेगा तो मैथ फैकल्टी भैया तू, है ना, तो फिर घर जाओ फिर तुम। आगे बोला है विभिन्न शिक्षण, शिक्षण विधियों का ज्ञान, तो अलग अलग मेथड पढ़ाने का तरीका होना चाहिए, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो यहाँ पे ऑप्शन होना चाहिए क्या, all all of the above, ठीक है, तीनों। तो ये सब कॉमन सेंस का बात है, इसमें तो कौन सा तुम बुक पढ़ा देगा तुमको, ये प्रैक्टिकल बातें हैं जो आप डे टू लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, तो प्रैक्टिकल होकर सोचिए ना, खुद को एक टीचर मान लीजिएगा क्लास में जब एग्जाम देने जाते हैं तो खुद को एक टीचर मान करके वो रिस्पॉन्सिबिलिटी को खुद पर झाँक के देखिए, आपको अपना आंसर मिलेगा। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहेगा, देखिए बात करते हैं। देखो फॉल्क जो है ना, एल्गोरिथम जो है ना, इन्होंने क्या बोला है, algorithm are useful for mentally performing, किसके बारे में बोला देख लो यहाँ पे। तो सर ये जो बोल रहा है किस रूप में कार्य करने की उपयोगी है, तो ये तो संख्या है, देखो संख्या सं, ये संक्रियाएं भी था, ये भी तो सही है, मापन भी इसके अंदर आता है, ये अनु, अनु, अनुमानन भी है, तो ये तीनों होना चाहिए क्योंकि इसके हिसाब से तीनों सही है, ठीक है। इन्होंने जो बात बोला था ये तीनों उसके अंदर आ जाता है, तो तीनों का तीनों सही है, इसका मतलब ऑल ऑफ क्या होगा, दीज होगा, ठीक है। जल्दी से अगला सवाल आपकी स्क्रीन में देखिए यहाँ पे क्या है, एक सिंप्लीफिकेशन का पार्ट है, मुझे लगता है इस तरह से सवालों को लेकर डरिएगा मत, क्यों, इस सिंप्लीफिकेशन में परसेंटेज का थोड़ा बहुत मर्ज किया है, ठीक है। बस आपको पता है सर परसेंटेज का मतलब हमको क्या पता है, बोले क्या वन अपन क्या होगा हंड्रेड, ठीक है। तो जहाँ परसेंटेज दिखेगा मतलब वहाँ पे नीचे डबल जीरो आएगा, ये बात विशेष तौर पे समझिएगा। यहाँ पे हम सॉल्व करूँ, हम देखो ये परसेंटेज का मतलब नीचे डबल जीरो आएगा तो एक जीरो और एक जीरो से परसेंटेज को हटा सकते हो तुम डायरेक्ट। तो यहाँ से क्या हो जाएगा सर, यहाँ पे वन इंटू रूट थ्री मतलब ये रूट थ्री हो गया। देखो कैसे सॉल्व करते हैं सीधा सीधा सर, एक जीरो यहाँ एक जीरो यहाँ, परसेंटेज जब नीचे दो, दो जीरो लाएगा तो इसका दोनों जीरो को गायब कर देगा, तो मतलब रूट के अंदर क्या हो गया सर, थ्री इंटू फोर का प्रोडक्ट मतलब कितना हो गया, चार तीन बोलो बारह माइनस, देखो ये परसेंटेज क्या करेगा, इस जीरो इस जीरो को खत्म कर देगा। अब सीधा क्या बचेगा, नाइन इंटू थ्री मतलब क्या होगा ट्वेंटी सेवन। देखो यहाँ पे क्या कर लेंगे हम हटाते हैं ट्वेंटी सेवन। अब सर कैसे सॉल्व होगा, हम बोले सबको तुम रूट थ्री में कन्वर्ट कर सकते हो, ये आपको समझना पड़ेगा। कैसे बता रहे हैं, इस ट्वेल्व को क्या लिख सकते हो सर, ये तो चार गुने तीन है, हम बोले हाँ, चार का रूट के बाहर निकालो कितना होगा दो, तो मतलब कहना कि इसको जो लिखना चाहोगे इसको आप लिखना चाहोगे रूट टू, टू इंटू क्या रूट थ्री, और इसको पता है सर थ्री रूट थ्री लिखाएगा, तो देखो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में भी थ्री रूट थ्री आ गया और राइट हैंड साइड में भी क्या आ गया बोलो थ्री रूट थ्री आ गया, तो सर इसका क्या कैंसिल करेंगे क्या होगा बोलो जीरो, ठीक है। राइट हैंड साइड बोलना नहीं होगा, मतलब लेफ्ट और राइट की टर्म की बात करो पोजीशन की, ठीक है। तो आंसर कौन होगा जीरो, ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर। तो जल्दी से टिक करिए और आगे बढ़िए, ठीक है। चलिए अगला सवाल की हम बात करते हैं क्या है, देखिए एक और भी सवाल है, पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन सा वैल्यू संभव है, देख लो यहाँ पे। अच्छा प्लेस वैल्यू फेस वैल्यू पता है कि नहीं तुम लोगों को, मैं बता मैं समझाता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। देखो यहाँ पे एक कोई नंबर ले लेता हूँ, ठीक है, देखो एक यहाँ पे नंबर ले लिए। देखो फेस तुम्हारी कभी नहीं बदलती है, प्लेस तुम्हारी बदलती है। आज हम यहाँ खड़े हैं कल वहाँ खड़ा हो सकते हैं, लेकिन हमारा फेस कभी नहीं बदलेगा। तो दो तरह होता है भाई, समझिएगा, स्थानीय मान है ना, यहाँ पे आपको दे दिया होगा अंकित मान और स्थानीय मान के बारे में दिया होगा। तो देखिएगा मान लो हम चार बोले चार, तो प्लेस वैल्यू जो होता है ना, प्लेस वैल्यू चार का ना क्या होगा, पहले चार लिख लो और देखो कितने बाद है एक दो, तो यहाँ पे क्या करोगे दो जीरो चिपका दोगे, समझा कि नहीं। लेकिन अगर फेस वैल्यू की बात करते हैं वो कभी नहीं बदलेगा, चार का बेस चार ही होगा, वो किसी पोजीशन पे उसके फेस वैल्यू नहीं बदलती, प्लेस वैल्यू बदलती है। वो तो बोला था कि सर ये प्लेस वैल्यू जान रहे हो मतलब किसका, पाँच का, और फेस वैल्यू पाँच का अंतर बताओ। बोले पहले पाँच का तुमको बता रहे हैं क्या प्लेस वैल्यू, और बाद में फेस वैल्यू हम लोग निकाल के बता देंगे। सर पाँच का प्लेस वैल्यू पहले पाँच लिख लो, हम बोले लिख लेते हैं। अब कितने डिजिट उसके बच गए सर? दो। तो यहाँ पे दो के बाद क्या करो, पॉइंट चिपका दो, वेरी गुड। और सर इसका फेस वैल्यू तो पाँच ही होगा, तो इसका डिफरेंस कितना होगा बोलो, फोर नाइन्टी फाइव, देख सकते हैं एक बार, है ना, बड़ा आसान है। और कहाँ पे four ninety five, option number D. मैं बता दूं कि ये सारे पेपर दो हज़ार सत्रह के पेपर वन का है, ठीक है। दो हज़ार सत्रह में जो cg tet का पेपर हुआ था उसी का जो है ना, याद रखिएगा, उसी का जो एग्जाम होगा हुआ था उसी का पेपर वन को डिस्कशन में यहाँ पे लिया हूँ, याद रखिए इस बात का। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहेगा, देखिए क्या, ये थोड़ा अच्छा सवाल है यार, काफ़ी अच्छा सवाल है। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ पे कॉपी को तुम्हें सिखा पाऊंगा मैं, ठीक। आओ, बोला एक ही माप का यानी एक सेंटीमीटर जो है सो त्रिज्या वाले तीन सिक्के है ना, सिक्के मेज पर इस तरीके से रखें कि वह एक दूसरे को क्या करता है, स्पर्श करता हो, उन्हें टच करता हो। तो सिक्के द्वारा उनके बीच घेरे गए क्षेत्र का क्षेत्रफल क्या होगा। हम बोले देखो ये तो तुम टेंथ में पढ़े हो और टेंथ में जो बच्चा पढ़ा होगा ये, ये कमेंट करना सही में पढ़े हो कि नहीं बता दो। मैं आपको यहाँ पे डायग्राम दिखा रहा हूँ, डायग्राम ये हो गया था, हम बोले ठीक है, सेम साइज़ का है, ठीक है। अब कोई कमेंट ये मत करना सर साइज भी ऐसा छोटा छोटा मोटा बन गया, ठीक है, ऐसा नहीं है। हम ये मान के चलो कि तीनों क्या है, सेम है, तो गणित में मानना पड़ता है। ये डायग्राम पढ़े हो कि नहीं, और इसके बीच में जो ये स्पेस नहीं दिख रहा आपको यहाँ पे, कहाँ ये वाला, ये वाला पैस, यही यही क्या है बोलो, ये इसी के बारे में कमेंट करना, बोला कि जो घेरा गया इसका क्षेत्रफल बताओ। तो जो याद रखिएगा, तो यहाँ पे करना क्या है, तीनों बराबर का है, तो यहाँ पे सेंटर होगा इसका, यहाँ पे सेंटर होगा इसका, यहाँ पे सेंटर होगा। हम बोले हाँ, जब इसका तीनों सेंटर को मिलाते हो ना, याद रखना, तो यहाँ पे क्या हो, समबाहु त्रिभुज बनती है, इक्विलेटरल ट्रायंगल फ्रेम होता है। और इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा मतलब इसका कोण कितना कितना होता है, साठ साठ डिग्री। ये विशेष तौर पर अगर नहीं जानते तो सीख लीजिए आप लोग, ठीक है। हम बोले ठीक है सर, इक्विलेटरल ट्रायंगल। हम बोले अच्छा, पहले क्या करना सुनो आप लोग, क्या है त्रिजखंड का मान, ये वृत्तखंड पढ़े हो कि नहीं, हम बोले यहाँ से पढ़े हैं। वृत्त का खंड मतलब यहाँ से यहाँ देख लो, यहाँ से एक वृत्तखंड यहाँ से यहाँ हो गया, और ऐसे ऐसे बिल्कुल तीन वृत्तखंड बना है। तो टोटल इक्विलेटरल ट्रायंगल के एरिया में तीन वृत्तखंड का घटा दोगे तो क्या बीच वाला जो बच गया पोर्शन नहीं निकल जाएगा? हम बोले हाँ निकल जाएगा। तो आप लोग ये कितने ऐसे बच्चे जिसको ये नहीं पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या आता है, रूट थ्री बाई फोर भुजा स्क्वायर होता है कि नहीं, वहाँ से भुजा है। हम बोले भुजा का पता लगाओ, हम बोले लगा देते हैं। देखो यहाँ से यहाँ कितना होगा, एक सेंटीमीटर, यहाँ से एक सेंटीमीटर, मतलब टोटल भुजा कितना हो गया दो, ठीक है। तो यहाँ से एरिया निकालता हूँ, देखो रिमेनिंग एरिया निकाल रहा हूँ, देखो यहाँ पे रिमेनिंग एरिया लिख दो, शॉर्ट में लिख दूंगा, समझ जाना तुम लोग, ठीक है। ये स्पेस कम है यहाँ पे, तो एरिया कुछ नहीं करना सर। हम बोले क्या इसका निकालो सर, किसका, हम बोले ये स्क्वायर का, ये स्क्वायर बोलते हैं कि इक्विलेटरल ट्रायंगल का, हम बोले निकाल देता हूँ, क्या टेंशन लेता है सर। ये क्या होता है, रूट थ्री होता है बाई फोर भुजा स्क्वायर। भुजा कितना देखो यहाँ पे सर, भुजा तो यहाँ पे एक और एक दो होगा, हम बोले ठीक है दो का स्क्वायर कर देता हूँ वहाँ पे। अब देखो यहाँ पे माइनस, इधर दिखेगा कि नहीं दिखेगा, पहले इसी का निकाल ले, क्या जगह कम पड़ रहा है यार, पहले इसको लिख लो, हटा हटा रहा हूँ क्योंकि इसको मैं हटा करके फिर से लिख देता हूँ, ठीक है। चलो याद रखिएगा रेडियस एक है और भुजा इसका कितना होगा दो। मैं इसको रफ करके फ्रेश से लिख दे रहा हूँ। यहाँ पे देखो डायग्राम समझ में आ गया होगा सबको, एरिया ऑफ है ना रिमेनिंग पार्ट जो भी है, रिमेनिंग पार्ट कैसे निकालते हैं बता रहा हूँ, टेंशन ना लो तुम लोग। सर पहले एरिया निकालो इक्विलेटरल ट्रायंगल पूरा का, हम निकाल देते हैं, ठीक है। आओ यहाँ पे इक्विलेटरल का फॉर्मूला क्या था, root root three by four into भुजा स्क्वायर, भुजा कितना था इसका दो, दो का स्क्वायर कर दो, माइनस क्या करना पड़ेगा, ऐसे ऐसे देखो तीन जो है सो वृत्तखंड को माइनस करना पड़ेगा। हम बोले ठीक है, वृत्त को खंडित किया तुम लोग समझ आया कि नहीं, हम बोले ठीक है आ जाओ। क्या निकालेंगे हम लोग यहाँ पे सर, थ्री इंटू एक वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होता है सर, क्षेत्रफल क्या होता है बताओ। हम बोले क्या होता है, थीटा बटे कितना होता है तीन सौ साठ डिग्री और इंटू पाई आर स्क्वायर होता है। क्या समय आया कि नहीं? हम बोले हाँ सर, ये फार्मूला तुम लोग सब पढ़ते होंगे, नाइन टेन से पढ़ते आ रहे हैं यार। तो सर यहाँ पे थीटा कितना होगा, हम बोले कौन तो साठ डिग्री बनता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में, और ये क्या हो जाएगा थ्री सिक्सटी हो जाएगा, और ये हो जाएगा तुम्हारा कितना पाई, और यहाँ पे रेडियस का वन हो जाएगा, तो वन का स्क्वायर कर लो, तो कितना कितना कट रहा हटा दो उसको फटाफट जल्दी से कटा देते हैं, आ जाओ। ये हो गया फोर और ये फोर कैंसिल हो जाएगा, वेरी गुड। सर यहाँ पे देखिएगा, हम बोले छः से कराओ कितना छः बार में, और ये कैसे कराओ कितना दो बार में, तो सर यहाँ से बच क्या रहा, हम बोले यहाँ पे ये बच रहा है कि ये रूट थ्री बच रहा है, उधर से क्या बच रहा है सर यहाँ पे बच रहा है पाई बाई कितना बच रहा है टू, और कुछ नहीं बच रहा है। हम बोले चाहिए बच रहा है, तो ये आंसर में है कहीं नहीं कि हाँ ऑप्शन में कौन सा बी जो राइट आंसर देख लो। तो बड़ा सिंपल सवाल था, समझना पड़ेगा कि हम लोग किसमें किसको माइनस करेंगे और क्या क्यों कर रहे हैं, ठीक है। ये सब लॉजिक आपको नाइन टेन में समझ आना चाहिए, और जब आपको रेगुलर क्लास करोगे वहाँ पे डिटेल पढ़ाऊंगा भी इस चीज़ को, ठीक है। सर जल्दी से जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे देखते हैं क्या है। <clears throat> देखिए यहाँ पे, अच्छा ये थ्योरेटिकल पार्ट आ गया, देख लेते हैं क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी सीखने की रणनीति है ना बी एस ब्लू द्वारा विकसित नहीं की गई थी। अच्छा इसके द्वारा विकसित जो नहीं की थी कौन कौन है बताता हूँ, ठीक है। Division of the contents into the unit, ये तो था इसके अंदर, ये तो था ही, पहला होगा, ठीक है। Diagnose of the learning office, ये भी है, ये भी है, बी भी है। अच्छा attend the mastery level of the teacher, यही नहीं है, देखो ये नहीं है, क्योंकि ये ना नाइनटीन से मुझे याद है नाइनटीन सेवेंटी वन में दो मैथमेटिशियन ने मिलकर दिया था इसको, तो ये बिल्कुल भी इन्होंने दिया था, बी एस ब्लूम इन्होंने इसको नहीं दिया था, बाकी ये इन्होंने दिया, तो ऑप्शन नंबर सी टिक कर लो, ठीक है। ये जो नहीं दिया था तो ऑप्शन क्या होगा, कौन इन्होंने नहीं दिया ही पूछा है, तो ऑप्शन नंबर सी जैसे नहीं दिया था, क्योंकि इस जो थ्योरी को नाइनटीन सेवेंटी वन में दिया गया था, ठीक है। तो दो अलग अलग जो है मैथमेटिशियन ने इसको के बारे में चर्चा किया था, ठीक। उम्मीद करते हैं बात सिंपल रहा है। तो ये बात यही सब देखो, ये सब पढ़ने से फायदा क्या होगा, अगर तुम किसी के बारे में पढ़ के रखोगे तो मुझे पता है कि ये किसकी लाइन है, तो देखो यहाँ से इस्तेमाल कर लिया है तो इससे सवाल फ्रेम कर सकता है। यहाँ से ये पढ़ के जाइएगा कि हमको जो बाकी जो अभी दिन बचा हुआ उस दिन में जो है सो मुझे कुछ गणित के बारे में पढ़ करके एक नोट्स बना के रखना है, क्योंकि उसका पॉइंट जो है सो पूछा जा रहा है पेपर में। एक आइडिया तो रफली तुमको आ ही रहा है कि करना क्या है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर देखो क्या है, ये बड़ा आसान सवाल है यार, ये एस आई सी आई का एक सवाल पूछा था, मुझे लगता है कि दम है ही नहीं सवाल में, एक्चुअली ये एक कहीं ना कहीं ये सिंपल इंटरेस्ट का सवाल है, देख लेते हैं। बोला कि मनी लेंडर क्या क्या कम्स टू नो है ना दैट एनुअल इनकम कितना हो गया, रिड्यूस हो गया, कितना से देखो इतना सिक्सटीन सिक्सटी वन पॉइंट फाइव। देखो एक व्यक्ति का जो है सो एनुअल कमाई है घट गया, कितने से सिक्सटी वन पॉइंट फाइव से कम हो गया। हम बोले ठीक है।
क्यों कम हुआ? क्योंकि इन्होंने अपनी इंटरेस्ट रेट को कम कर लिया। पहले इसका इंटरेस्ट रेट आठ परसेंट था, अब इसका इंटरेस्ट रेट कितना बच गया, इतना। तो जब इंटरेस्ट रेट को आठ से ये seven is to three by four percent कम कर लिया, जिसके कारण इसका जो है सो इनकम 61.5 से कम हुआ। तो बोला आखिर बताओ कितना पैसा जमा किया था, ये बताओ ना, है ना। तो हम बोले बता रहे रुक जाओ, हम लोग कुछ नहीं यार, देखो सिंपल इंटरेस्ट का सिंपल सवाल है कि अब रेट को घटा दो, हम बोले अच्छा घटाते रुक जाओ, क्यों मुझे पता है कि ये 61.5 के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है सर, इन दोनों का डिफरेंस रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ना घटता ना इतना इसका इनकम कम होता। बहुत बढ़िया हो, देखो यहाँ पे एट, हम ये मान के चल रहे हैं कि इसका जो प्रिंसिपल होगा सौ होगा, ये हम ऑलरेडी मान लेते हैं दिमाग में, याद रखिएगा। तो आठ, इसका आठ परसेंट का मतलब आठ होगा, और यहाँ पे कम करा के बताओ, हम बोले कितना, सेवन इज टू कितना, थ्री बाई फोर। हम बोले हाँ इसका मान कितने बराबर होगा सर, सिक्सटी वन पॉइंट फाइव के बराबर होगा। हम बोले ठीक है आ जाओ, यहाँ से इसको पहले सॉल्व कर लो सर, ये आठ होगा, ये आठ सत्ताईस इकतीस, इकतीस बटे कितना हो जाएगा चार, और इसका कितना मान होगा सिक्सटी वन पॉइंट फाइव। बस सॉल्व करो ना, आठ चौक बत्तीस में इकतीस चला गया। देखो इसको सॉल्व करेंगे सर, यहाँ से बत्तीस में से एक जाएगा कितना वन बाई फोर बच रहा है। बोले ठीक है, और इसका मान सवाल कितना दिया सिक्सटी वन पॉइंट फाइव, तो हमको एक का पहले मान चाहिए, तो सर चार को उधर भेज दो ना। हम बोले अच्छा, तो यहाँ पे एक का मान निकालने के लिए क्या करेंगे, सिक्सटी वन पॉइंट फाइव को क्या करेंगे चार से मल्टीप्लाई करना है, पंद्रह चौका कितना हो गया, ठीक है साठ छः, और यहाँ पे छः चौका चौबीस, ठीक है, और सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पे। तो सर यहाँ से एक रेशियो का जो मान आ रहा है हमारे हिसाब से कितना आ रहा है सर, हमको एक रेशियो का जो मान मिल रहा है टू फोर सिक्स आ रहा है, क्योंकि चालीस और छः छियालीस, तो टू फोर सिक्स आ रहा है। हम बोले हमको एक का मान नहीं चाहिए, हम बोले क्या चाहिए तुमको सर, हम तो सौ मान के बैठे थे। हम बोले सौ मान के इधर भी चिपका दो तो यार, दो जीरो इधर चिपका दो, दो जीरो इधर चिपका दो, और आपका सीधा सीधा आंसर आ जाएगा। तो ये तरीका हो सकता है मेरे हिसाब से सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका। हमने डिफरेंस को डिफरेंस के बराबर करके एक का मान निकाल के सौ का मान निकाल दिया। क्यों, सिंपल इंटरेस्ट में हम लोग क्या करते हैं, प्रिंसिपल को हमेशा सौ मान करके चलते हैं। बाकी और भी तरीके हो सकते हैं सॉल्व करने का, बेसिक से सॉल्व कर सकते हैं, उसमें भी आंसर तुम्हारा सेम आएगा, ठीक है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बेसिक से कोई बच्चा अगर सोचना चाह रहा है, मैं यहीं पे सोचवाता हूँ तुमको, टेंशन ना लो। देखो सारे बच्चे पता है ना इसका फॉर्मूला क्या होता है? हाँ सर फॉर्मूला पता है, सिंपल इंटरेस्ट का क्या होता है, यहाँ पे देख लो सर, सिंपल इंटरेस्ट फॉर्मूला होता है P R T upon hundred, ये बात सबको पता है? हम बोले हाँ पता है, आ जाओ। तो पहला मान लो प्रिंसिपल कितना है पी, यहाँ पर इंटरेस्ट कितना आर, आर बटे कितना होगा सौ, और टाइम तो एक ही साल है, एनुअल दिया हुआ तो एक ही साल रहेगा ना यार, एनुअल दिया हुआ है, इसमें घटा दो क्या सर, ये पी इंटू रेट कितना इकतीस बटे कितना सर, सर इकतीस बटे चार था, परसेंटेज के नीचे कितना आएगा सौ, और इसका डिफरेंस कितना करोगे सिक्सटी वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ सॉल्व करना पी का मान वही आने वाला है, तो इसको सॉल्व करो तो उसको सॉल्व करो, बहुत ज़्यादा फर्क टाइम में नहीं पड़ने वाला। जल्दी से सॉल्व करिए मेरे दोस्त, अगला सवाल आगे बढ़ रहे हैं। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे कुछ यूँ रहेगा, फटाफट से देख लीजिएगा सवाल क्या है, देख लेते हैं एक बार, ठीक है। While addressing the number operations है ना, stress should be on the understanding, किस पे होना चाहिए, तो ये पैटर्न पे होना चाहिए यार। हमारा पूरा जो है कहाँ होना चाहिए, बताते समय समझाते समय पैटर्न पकड़ने पे होना चाहिए, ना कि कुछ और फर्जी बातों पे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो राइट उससे पैटर्न पे ध्यान देना चाहिए हमें। चलो आगे बात करते हैं।
एक और सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, बोला सर देखिए दो नंबर का एचसीएफ दिया हुआ आठ, हम बोले बहुत बढ़िया, तो उसका वजह से एलसीएम इनमें से कौन सा नहीं होना चाहिए। हम बोले एक बात याद रखना, जो भी इसका एलसीएम होगा आठ के आठ से कटने वाला नंबर होगा। मैं वो कई बार एलसीएम से पढ़ा चुका हूँ कि अगर इसका एचसीएफ अगर आठ है तो एलसीएम इसी का प्रोडक्ट होगा, और जो प्रोडक्ट नहीं हो आंसर नहीं होगा। देख लो यहाँ पे, तो ये आठ से कट रहा है, हम बोला ये हो सकता है आंसर, मतलब ये ये हो सकता है, और कैनॉट बोला नहीं हो सकता। हम बोले अच्छा ठीक है, ये तो ऑप्शन में से हटा दो क्योंकि ये कट रहा है, ये भी कट रहा है, ये भी कट रहा है, ये नहीं, ये नहीं कट रहा, मतलब ये आंसर होगा। सेवेंटी सिक्स कभी भी इन दोनों नंबर का एलसीएम नहीं हो सकता, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। और नहीं उल्टा पूछा था तो हम भी उल्टा ही जवाब दिए, ठीक है। तो ये बड़ा इस पर सवाल पूछा गया था सत्रह में, बाकी भी रिपीट करेगा तब कर लेना, क्या दिक्कत है। आओ अगला सवाल बात करें क्या, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, देख लीजिए एक बार। देखिए बोला सर एक चीज़ बताओ क्या sir, all the positive divisor of इतना, डिवाइजर क्या होता है ये एलसीएम से पता चल गया कि नहीं। डिवाइजर का मतलब देखिए जो जो नंबर इसको भाग देगा सब इसके क्या होंगे, डिवाइजर होंगे। बात समझ आया कि नहीं? हम बोले हाँ। तो देखो एक सौ बत्तीस के डिवाइजर बहुत सारे होंगे, तो बोला कि उस डिवाइजर को हम अरेंज कर देंगे। हम बोले किस ऑर्डर में अरेंज कर दोगे बोलो सर, ये जो डिक्रीजिंग ऑर्डर में अगर अरेंज कर देंगे तो क्या होगा, तो बोला कि व्हाट है ना, what digit will be the unit place of the first divisor. एक बात बताओ, कॉमन सेंस की बात है यार, हम बिना इसको सॉल्व किए हम इसका जवाब दे सकते थे। अब मुझे बताना, इसको होल्ड करो थोड़ा देर के लिए, उसको होल्ड करो। हम बोले छः को कौन कौन डिवाइड करेगा, इसका डिवाइजर कौन कौन होगा, बोले सर वन हो जाएगा, समझना क्या समझाना चाह रहे हैं सर, टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा सर, सिक्स होगा। तो मतलब लास्ट जो डिवाइजर होती है बाबू वो नंबर खुद के बराबर होता है, ये बात तुम लोग समझ लो अच्छे से। लास्ट डिवाइजर वो नंबर खुद के बराबर होता है, या वो अच्छे समझ में आना चाहिए। हम बोले अच्छा, और अगर तुम बोलो इसको अगर डिक्रीजिंग ऑर्डर में सजा दोगे, मतलब उल्टा कर दोगे, तो अब क्या हो जाएगा सिक्स थ्री टू वन, ये हुआ कि नहीं। और अब इसका बोलता है फर्स्ट डिवाइजर, अब जो ऐसा अरेंज करने बाद तो पहला डिवाइजर तो यही नंबर हो गया, बोलो यही बात तो है यहाँ पे। तो सेम काम यहाँ करो ना तुम लोग सब। मुझे पता है कि सर जब इसका निकालेंगे इसका अंतिम जो डिवाइजर होगा वो क्या हो जाएगा सर, नंबर एक सौ बत्तीस ही होगा, लेकिन जब इसको घटा घटा या इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग में घटा देंगे मतलब ये एक सौ बत्तीस होगा, फिर सिक्सटी फोर होगा, है ना, ऐसे करके आपको समझ आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे थर्टी टू होगा, ऐसे आगे बढ़ता जाएगा। बोला सर जो पहला जो डिवाइजर होगा एक सौ बत्तीस का जो यूनिट प्लेस पे क्या होगा, बोले टू होगा, देख लो यूनिट प्लेस पे क्या होगा, टू आंसर आ जाएगा। तो बिना सॉल्व किए सबका डिवाइजर निकालना जरूरी है क्या बताओ, थोड़ा कॉमन सेंस क्यों नहीं लगा लेते हैं आप लोग, जल्दी से करो। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ यूँ रहेगा, देख लेते हैं फटाफट से क्या है सवाल। सर सही सवाल बहुत सिंपल है। हम बोले क्या सिंपल है, परिमाप समझते हैं आप लोग? हम बोले हाँ समझते हैं सर। पेरीमीटर इसको इंग्लिश में बोलते हैं। पेरीमीटर का मतलब बाउंड्री की लेंथ होती है, ठीक है। तो सर क्या हुआ, बोला देखिएगा एक यहाँ पे क्या है, पेरी स्क्वायर है मतलब वर्ग है, पेरीमीटर कितना दिया है बोलो थर्टी सिक्स, और जो रेक्टेंगल है उसकी जो है सो चौड़ाई के बारे में दिया है सर कितना दिया है सात। और एक लाइन बड़ा अच्छा बोला है कि स्क्वायर का पेरीमीटर जो है सो और रेक्टेंगल का पेरीमीटर बराबर है। हम बोले बहुत बढ़िया भैया, तो एरिया पूछा था इस ये रेक्टेंगल का। हम बोले अरे कॉमन बात है यार, रेक्टेंगल का क्या होता है, है ना, two into L plus B, और इसका क्या होता है फोर ए होता है, इसका हालांकि दे दिया है तो बराबर करो, ठीक है। परिमाप ऑफ किसका, स्क्वायर यानी वर्ग बराबर कर दें सर, हम बोले बराबर कर दो क्या, पेरीमीटर ऑफ किसका बताओगे सर, रेक्टेंगल का, ठीक है, रेक्टेंगल का, ठीक है, रेक्टेंगल। आ जाओ इधर, कुछ नहीं करना। इसका कितना दिया, थर्टी सिक्स दिया है, और इसको कितना दे दिया, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। चौड़ाई कितना दिया रख दो यहाँ पे सात, तो यहाँ से लंबाई निकल जाएगा, क्योंकि मुझे पता है कि रेक्टेंगल की जो एरिया होती है लंबाई गुने चौड़ाई तो होती है, तो आपको वही तो लंबाई चौड़ाई पता है, लंबाई तो है ही नहीं, वो निकल जाएगा, सब खत्म हो जाएगा। तो खेल खत्म करें, हम बोले हाँ सर, दो से करा इसको अठारह बार में, बहुत बढ़िया, और इस सात को घटा दो, तो यहाँ से लंबाई तुमको कितना निकलेगा, सात में अगर अठारह में सेवन घट जाएगा कितना होगा, इलेवन। तो सर लंबाई निकल गया, चौड़ाई दिया तो एरिया नहीं निकाल दोगे क्या? हाँ सर निकाल देंगे ना। तो एरिया ऑफ जो रेक्टेंगल होगा ना, शॉर्ट में लिख रहा हूँ समझ जाना, तो सर इसका होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, तो हम बोले तो देख के मार दो ना सर, लंबाई हो जाएगा कितना इलेवन और सेवन, चौड़ाई कितना है सेवन, तो सेवेंटी सेवन देख लो ऑप्शन में है कि नहीं है, seventy seven option number C जो राइट आंसर। जल्दी से टिक करिए मेरे दोस्त, आगे बात करते हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे कुछ यूं रहेगा, आइए एक बार बात करके देख लेते हैं सवाल आखिर है क्या। क्या सवाल बहुत टफ है? हम बोले नहीं, कुछ टफ नहीं है, ठीक है। इन मैथमेटिक्स के क्या लिखा है, एजुकेशन, ये अच्छा ये कॉलम के बारे में उन्होंने बोला है, ठीक है सर, बात करते हैं हम लोग। ये जो, जो भी कॉलम इसका नाम है, ये क्या होना चाहिए, column are useful for the understanding, तो ये क्या क्या समझाता है ये कॉलम? हम बोले देखो जो कॉलम है तो क्या समझाते बताता हूँ मैं आपको। समृत वर्गों का वक्र को, हम बोले हाँ ये तो बात सही है, ठीक है। The class of the close curve, बिल्कुल सही बात बोला इन्होंने। अच्छा ये हाँ ये सिमेट्रिक्स भी समझाता है, बोले ठीक है, तो सिमेट्रिक्स को भी समझाता है, दोनों को समझाता है, और भी ऑप्शन में नहीं तो दोनों होगा, ये और भी दोनों समझाता है ये, ठीक है, याद रखिएगा ये दोनों समझाता है। तो ऑप्शन कौन सा होगा, सी होगा, देख लो। तो ये सब थ्योरेटिकल पार्ट है, मुझे लगता है इस पर थोड़ा सा आपको वर्कआउट करना पड़ेगा। बाकी जो चैप्टर्स को सॉल्व करना होगा, जहाँ पे न्यूमेरिकल की बात आती है उसको मैं काफ़ी आपको उम्दे तरीके से बता रहा हूँ, इसमें आपको रटना ही पड़ेगा, इसमें मैं कुछ कर नहीं सकता ज़्यादा आपको। हाँ जब कोर्स लॉन्च होगा बहुत जल्द तो वहाँ पर बहुत डिटेल पढ़ाऊंगा एक एक पॉइंट करके, ठीक है। और इसके साथ ऑब्जेक्टिव भी कराएंगे, मान लो कोई अगर एक टॉपिक पढ़ा दिए उससे रिलेटेड जितने ऑब्जेक्टिव बन सकते हैं उसके नीचे सब करा दूंगा, ताकि वहीं पर रट जाए। मेरे क्लास के बाद तुमको घर से घर में अलग से पढ़ने की जरूरत कभी नहीं पड़ता, किसी को नहीं पढ़ना चाहिए यार। फिर यहीं पर एक बात आ गया क्या, तो जनरलाइजेशन मूव करो, कहाँ पे जनरलाइजेशन से अगर स्पेसिफिक की ओर मूव करते हैं किसका एग्जांपल है, तो ये तो इसका भाई, तो यहाँ पे निगमन विधि का है, है ना, डिडक्टिव मेथड का ये नियम है, ठीक है। इंडक्टिव मेथड क्या था बता चुके थे पहले ही आपको, याद रखिएगा। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर, देख सकते हैं फटाफट से, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे देखते हैं है क्या। यहाँ पे एक और सवाल है, ये भी थ्योरेटिकल पार्ट का सवाल है, हम देख, देख लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और इस पर कौन सा जो है सो स्टेटमेंट मैथमेटिक्स के रिगार्डिंग रॉन्ग है। हम देखो यार ये सब चीज़ें ना आपको कोई बुक्स में नहीं मिलेगा, इसको आप प्रैक्टिकल समझ करके कर सकते हो। हाँ क्योंकि कुछ चीज़ें कॉमन सेंस से पूछा जाता है। देखो यहाँ पे जैसे गणित अवधारणाएं अमूर्त होती है, बिल्कुल ये सही बात है। गणित हमें प्रकृति के बारे में सब बताती है, बेवकूफ़ है क्या, गणित हमको प्रकृति के बारे में बताएगी तो साइंस फिर क्या करेगा, तो हमको तो यही तो गलत है, हमको यही तो गलत है, क्या बोला था रॉन्ग, तो वही गलत है। हाँ गणितीय अवधारणाओं की क्रमबद्ध है, ये सही है, ठीक है। और यहाँ पे क्या बताया, ये गणितीय अवधारणाओं में तार्किक संबंध होता है, बिल्कुल सही है, लेकिन जो गलत है वो ऑप्शन नंबर कौन सा बी है, और वही वो बोल भी रहा था। भैया कॉमन सेंस लगा के बता दोगे यार, प्रकृति के बारे में हमको गणित बता देंगे तो बाकी साइंस का है पढ़ेंगे हम, बताओ। चलो अगला सवाल बात करते हैं, देखो यहाँ पे एक और सवाल है, देख लेते हैं सर क्या है सवाल।
ये सवाल थ्योरेटिकल पार्ट का ही बोला क्या, ठीक है, any curriculum for the primary mathematics must the incorporate the progressing from dash. तो यार ये तो बताओ सर, सिंपल सी बात है, अगर ऐसा कुछ है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, मूर्त से क्या होगा, अमूर्त की ओर लेके जाएंगे हम लोग प्राइमरी वगैरह, ठीक है। तो बिल्कुल याद रखिएगा क्या होता है, मूर्त से अमूर्त की ओर रुख करते हैं हम लोग, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्राइमरी में उसी चीज़ को शामिल भी किया गया है, अब जब डिटेल पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मुझे लगता है कि पूरी तरह से इस चैप्टर खत्म हो रहा है। ये अभी सेट था, अब इस सेट में कोई सवाल नहीं था। अगला सेट हम लोग फिर मुलाकात करते हैं बहुत जल्द आपके साथ। तो ये पूरे कंप्लीट सेट रहा है, तो आप इसको देखिए कि किस तरह सवाल, देखो इससे होगा क्या, वीडियो देखने से आपको आपकी प्रिपरेशन में किस तरह की स्ट्रेटजी को शामिल करनी है इस चीज़ का पता जरूर चल जाएगा आपको, समझ रहे मेरी बात। तो जो भी सी सी टेट के बच्चे हैं गाइस समझिएगा, जो भी सी जी टेट आप लोग दे रहे जा रहे हैं इस पर, तो थोड़ी सी मेहनत करिए। अर्थमेटिक पोर्शन मैंने आपको बता चुके थे, आप देखिएगा Competition Community पे जाइएगा और वहाँ पे एस आई का भी हम लोग कोर्स लॉन्च किए थे, वहाँ पे मैथ्स के दस लेक्चर मिलेंगे। अर्थमेटिक आपको जितना पढ़ा दिया उससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, बस आप थ्योरेटिकल पार्ट को कर लेना। और मुझे लगता है इतना समय आप कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा दस घंटा पढ़ना कोई बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है नहीं आपके लिए। हाँ, प्रैक्टिस इतना करा दिया कि वो काफ़ी है, ठीक। तो फिर मुलाकात करते हैं मेरे दोस्त, मैं उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा हो सेशन, शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि सभी दोस्तों तक पहुँच सके आपका, ठीक है। चलिए तब तक के लिए आज के, आज के लिए यहीं पर रुकूंगा। जय हिंद, जय भारत।